Hello friends, good morning. आज के इस वीडियो में बात करते हैं यूरिया को नियंत्रित करने के उपाय। आज की डेट में ब्लड यूरिया काफ़ी लोगों का बढ़ा स्तर होता है और बढ़े हुए ब्लड यूरिया की वजह से शरीर में कई दिक्कतें आती हैं। तो इस वीडियो में पूरी बात हम लोग समझते हैं कि इसकी मेटाबॉलिज्म किस तरह से नियंत्रित होती है और क्या किया जाए घरेलू तथा होम्योपैथिक इलाज। तो पूरी बात समझते हैं। यूरिया का निर्माण लीवर में कार्बन डाइऑक्साइड तथा अमोनिया के मिलने के फलस्वरूप होता है। लोगों की धारणा ये होती है कि जो यूरिया है वो बनती किडनी में है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। यूरिया लीवर में बनती है कार्बन डाइऑक्साइड तथा अमोनिया के मिलने के फलस्वरूप। अब ये जो कार्बन डाइऑक्साइड और अमोनिया कैसे बनते हैं, अगर इसकी बात किया जाए तो जो कार्बन डाइऑक्साइड है, कार्बन डाइऑक्साइड का निर्माण श्वसन के समय ए टी पी ऊर्जा जब बनती है तब होती है। यानी कार्बन डाइऑक्साइड का निर्माण श्वसन के समय ए टी पी ऊर्जा बनने के फलस्वरूप होती है। कार्बन डाइऑक्साइड की अधिक मात्रा शरीर को एसिडिक बना देती है, यानी पी एच को चेंज कर देती है। इसीलिए कार्बन डाइऑक्साइड का शरीर से बाहर निकलना जरूरी है। तो एसिडिक पी एच पे शरीर की मेटाबॉलिज्म डिस्टर्ब होगी। और अमोनिया की बात करें तो अमोनिया का निर्माण प्रोटीन के मेटाबॉलिज्म की वजह से लीवर में होता है। खास बात, कार्बन डाइऑक्साइड तथा अमोनिया दोनों शरीर के लिए हानिकारक होते हैं। कार्बन डाइऑक्साइड भी और अमोनिया भी दोनों शरीर के लिए हानिकारक होते हैं ना। तो अब दोनों हानिकारक हैं और दोनों मेटाबॉलिक अपशिष्ट पदार्थ हैं, तो शरीर से इनको बाहर निकालना जरूरी है। लीवर में अमोनिया के दो अणु तथा कार्बन डाइऑक्साइड के एक अणु आपस में मिलकर यूरिया बनाते हैं। यूरिया स्वस्थ मनुष्य में सात से बीस मिलीग्राम पर हंड्रेड एम एल होती है। यानी लीवर में जो दो अणु कार्बन डाइऑक्साइड के तथा एक अणु अमोनिया के मिलकर के यूरिया बना देते हैं ना। और यूरिया की जो सामान्य मात्रा है सात से बीस मिलीग्राम पर हंड्रेड एम एल होती है। यानी अगर आप हंड्रेड एम एल ब्लड लें तो उसमें यूरिया सात से बीस मिलीग्राम हो सकती है या होती है, इसी के रेंज में पाई जाती है। तो इस तरह से ब्लड यूरिया लीवर में बन कर के ब्लड में आ जाती है। रक्त में यूरिया की मात्रा सामान्य से अधिक होने पर हृदय संबंधी तथा किडनी संबंधी कई बीमारियां उत्पन्न होती हैं, जैसे सूजन, उल्टी, मिचली आना, मानसिक तनाव, पेट दर्द, इसी तरीके के कई सिम्टम्स आते हैं। और ख़ास बात, शरीर के किसी भाग में सूजन हो सकती है, पूरे शरीर में सूजन हो सकती है जब ब्लड यूरिया बढ़ जाए। क्या करें? प्रोटीन से बने खाद्य पदार्थ कम लें, मेहनत वाला काम कम करें, जिम न जाएं, हल्का व्यायाम करें, लीवर संबंधी बीमारियों का इलाज कराएं। तो जो लीवर संबंधी बीमारियां उसका इलाज करवाएं, जिम न जाएं। जिम जाएंगे तो मेहनत का काम करेंगे तो शरीर में ए टी पी बनने के फलस्वरूप कार्बन डाइऑक्साइड भी बनेगी। तो मेहनत से बचें, जिम न जाएं, हल्का फुल्का व्यायाम करें और प्रोटीन से बने खाद्य पदार्थ कम कर दें, क्योंकि प्रोटीन कम कर देंगे तो अमोनिया कम बनेगी। तो इस तरह से काफ़ी हेल्प हो जाती है। और घरेलू इलाज की अगर बात किया जाए तो घरेलू इलाज से इनिशियल स्टेज में काफ़ी आराम हो जाएगा और आप घरेलू उपाय ज़रूर करें। होम मैनेजमेंट आसानी से किया जा सकता है। पहला इस तरह से है, सुबह एक चम्मच त्रिफला चूर्ण शहद या गुड़ के साथ तथा शाम को एक चम्मच त्रिफला चूर्ण गर्म दूध या गुनगुने पानी के साथ लीजिए। मेटाबॉलिज्म नियंत्रित होगी, जिससे यूरिया नियंत्रण में आएगा। तो यूरिया नियंत्रण में रहे इसके लिए त्रिफला चूर्ण काफ़ी काम का है, तो इसका यूज़ करें, सुबह भी यूज़ करें और शाम को भी यूज़ करें। और दूसरा घरेलू उपाय है, लगभग पच्चीस ग्राम मेथी दाना आधा गिलास पानी में भिगो दें। सुबह खाली पेट पानी पिएं तथा मेथी दाना अंकुरित करके खाएं, यानी मेथी दाना को अंकुरित करके खाएं और पानी जो है सुबह खाली पेट पी जाएं। तो इससे भी ब्लड यूरिया नाइट्रोजन बॉडी में नियंत्रित होने में काफ़ी मदद मिलती है। और जिनका काफ़ी दिनों से दिक्कत है, दुखी हैं, वो लोग होम्योपैथिक ट्रीटमेंट लें। किसी भी होम्योपैथिक मेडिकल स्टोर पर आसानी से अवेलेबल है ये दवा। पहली दवा है यूरिया सिक्स की दो बूंद सुबह और शाम जीभ पर लें और दूसरी दवा है पिक्रिक एसिड टू हंड्रेड की दो बूंद दोपहर और रात को जीभ पर लें। और तीसरी दवा है बायो कम्बिनेशन अट्ठाईस नंबर की चार टैबलेट्स एक कप गुनगुने पानी में घोलकर तीन बार पिएं। तो इन तीन दवाओं से कोई एक घरेलू उपाय करने से आपका जो ब्लड यूरिया है, ब्लड यूरिया नाइट्रोजन पूरा बोलते हैं क्योंकि यूरिया जो है उसमें नाइट्रोजन पाया जाता है, तो ब्लड यूरिया नाइट्रोजन नियंत्रण में रहेगा। ब्लड यूरिया नाइट्रोजन नियंत्रण में आ जाए तो शरीर की मेटाबॉलिज्म ठीक चलने लगेगी और सभी दिक्कतें आसानी से रिजॉल्व होंगी और हेल्थ संबंधी इशू सॉल्व होंगे। तो इस तरह से आपने पूरा वीडियो देखा, जानकारी समझ में आई होगी। अगर आप यहाँ तक देख रहे हैं तो प्लीज़ हेल्प करें, सब्सक्राइब करें चैनल को। सब्सक्राइब करना आसान है, नीचे जो रेड कलर की बटन दिख रही है ना उसको आप दबा के काला कर दीजिए। फ़ायदा क्या होगा, जब भी हम वीडियो अपलोड